कन्या राश्यवालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, हमारे इस यूट्यूब चैनल पर, दोस्तों, आप सभी को बता दें कि जुलाई के इस महीने में एक बड़ी भयंकर घटना आप सभी के जीवन में हर हाल में होकर रहेगी, जी हाँ दोस्तो अब रोना धोना बंद करो और जल्दी से इस वीडियो को अंत तक देख लेना बेटा, इतने बड़े खुश खबरी मिलने वाली है कि सुनकर लंगड़ा भी एक पैर पर नाचे लगेगा हम इस बात की फुल गारंटी देते हैं दोस्तों, ऐसा खुश खबरी सभी को नसीब नहीं होता है, जो अब आप सभी को मिलने वाला है दोस्तों लेकिन हम आप से भी की जानकारी के लिए बता दें कि यह खुश खबरी आपको इसलिए मिल रहा है, क्योंकि आपने अपने जीवन में पिछले समय बहुत ज्यादा मेहनत किया है, इसके लिए आप बहुत संघर्ष किये हैं, दिन और रात आपने नहीं देखा है, और अपन में कहें, तो दोस्तों, आप अंदर ही अंदर घुट घुट करें, जी रहे थे, लेकिन अब रोना धोना बंद करो, और इस मौके का लाब उठा लो, क्योंकि ऐसा मौका हाथ से चला गया, तो दोस्तों, जीवन में फिर दोबारा ऐसा मौका इश्वर आपको नहीं देने व जो भी व्यक्ति इस समय का लाब उठा पाएगा, वह इस कलियुक का सबसे बड़ा भाग्यशाली इनसान बन जाएगा, क्योंकि दोस्तों, अगले 48 घंटे का समय कोई मामूली समय नहीं है, यह समय जुलाई महीना का सबसे भाग्यशाली समय है, और सबसे बड़ी भयंकर घ खुशी से पागल हो जाएंगे, क्योंकि दोस्तों, एक साथ दो दो खुश खबरी आप सभी को मिलेगा, एक तरफ धन की देवी माता लक्ष्मी और भगवान को वीर महाराज आपके घर आएंगे, वहीं दूसरी तरफ ग्रह गोचर का भी पूरा पूरा साथ आप सभी को मि मिलेगा, जिसके लिए आप इंतजार कर रहे थे जी, हिंदुस्तान तो अंत तक ध्यान से देखिएगा, वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले जितने भी माता रानी की सच्चे भक्त हैं, वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा, और कमेंट बॉक् कि आने वाले अगले 48 घंटे का समय आप के लिए सबसे भाग्यशाली समय है, परंतु इसका लाभ लेने के लिए आपको अपने जीवन में एक उपाय को करना होगा, जी हाँ दोस्तों, इसे आपके घर गोचर का परिणाम है, उनसे आप वंचित रहेंगे और सभी प्रकार क के शुभ परिणाम आप सभी को प्राप्त होगा, दोस्तों, यह समय अगले 48 घंटे के अंदर आप जब भी घर से बाहर जाएं, एक चीज खा कर ही जाना, वह कौन सा चीज है जिसे खाने से आप सभी का जीवन बदल जाएगा, तो सब विस्तार से हम आपको बताने वाले है खास कर के लिए 48 घंटे के अंदर आपको बहुत ज्यादा काम आने वाली है, तो ध्यान से देखिएगा, इस पूरे जुलाई के महीने में घर से बाहर निकलते समय चुप चाप खा लो, यह एक रुपए की छोटी सी चीज, फिर आप जिस भी काम के लिए निकल रहे होंगे उस काम में आपको बड़ी ही अपार सफलताएं मिलेगी, धन दौलत, मान सब मान प्यार और इन सब से कहीं बढ़कर आपको अपने शत्रूओं पर विजय प्राप्त होगी, तो जैकारा बोलो मातारानी का जगत, माई महा माई माई मा, दुरगा की जै बोल, मा के सच्चे द पहुचाना चाहते हैं, उनकी बोलती बंध हो जाएगी, जी हाँ, प्यारे मित्रों, एक चीज में इतनी अधिक सकती है, यदि इस पूरे जुलाई के महीने में घर से बाहर निकलते, समय में आपने इस चीज को अपने मुह में रखा, आपके आसपास एक विशेश उर्जा का वातावरण तयार हो जाएगा और फिर आपकी, सभी मनुकामनाएं हैं, इच्छाएं हैं, सब एक एक करके आपकी आँखों के सामने ही पूरी होने लगेगी, वह भी कुछ ही दिनों के अंदर हमारे शास्त्रों में अलग-अलग चीजों के बारे में विशेश वर्णन द पताया है, यह कोई ऐसी चीज नहीं है कि दही खाकर निकल जाओ, पान का पत्ता मुह में रख लो या फिर इलाइची लौंग होंगे, रख कर निकलो इतनी छोटी-छोटी साधारन चीज नहीं है, इन सब चीजों से भी लाभ तो होता है, लेकिन उस स्तर का लाभ नहीं प् यह आपके सौभाग्य का निर्मान कर सकें और आपके जीवन से हर एक कष्ट को समाप्त कर सकें, जब आप एक चीज का प्रयोग करना शुरू करेंगे तो आप देखेंगे, पैसा चुम्बक की तरह आपकी ओर आकरशित होने लगेगा, प्राचीन काल में यानि की पुराने जमाने में तो इस चीज का प्रयोग बहुत किया जाता था, राजा महाराजा जब भी युद्ध लड़ने जाते थे, किसी विशेश पड़ी कारे के लिए जाते थे, तो भी एक चीज का प्रयोग करके ही अपने यहां से बाहर निकलते थे, और हमेशा सफल होकर, विजई हो कर ही वापस लोटा करते थे, अब छोटी छोटी बातें तो लोगों को पता रहती हैं, लेकिन कुछ विशेश, बेहद, शक्तिशाली उपाय और नुस्खे ऐसे होते हैं, जो की समाप्त हो चुके हैं, तो हम आपको इस चीज के बारे में बताएंगे, प्राचीन काल की वही शक्तिशाली और एक छोटी सी चीज, बस आपको किस तरह प्रयोग करना है, इसका नियम क्या है, कुछ विशेश सावधानिया भी आपको रखनी होगी, सारी बातें आपको विस्तार से बताएंगे, यानि कि जोतिश कार्यक्रम बेहद ही ज्यान वर्धक है, और इस जोतिश कार्यक्रम को पूरा देखें, यदि आपने इस जोतिश कार्यक्रम को बीच में छोड़ दिया, तो हम आपको यकीन दिलाते हैं, यह आपके जीवन की सबसे बड़ी भूल होगी, तो चलिए, इस बेहद ही ज्यान वर्धक जोतिश कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं, लेकिन इसके पहले आपसे एक निवेदन करना चाहेंगे कि कमेंट बॉक्स में पूरे भक्ती भाव के साथ जैमा दुरगा क्रिपा करो, अवश्य लिखना मातारानी की आपको विशेश क्रिपा प्राप्त होगी, और अगले 24 घंटे में आपको बहुत बड़ी खुश खबरी यहा इसी के साथ साथ माई के इतिहास का आपसे एक छोटा सा निवेदन और है कि यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो घंटे का निशान है उसे भी अवश्य दवा दें, ऐसा करके आप हमारी और मातारानी के दिव प्रताप हासिल होने लगेगा कि आप हमारे परिवार की ओर मातारानी के दिव्य परिवार के सदस्य, बन चुके हैं और परिवार में होने वाली हर एक गतिविधी का हिस्सा, तो परिवार के सभी सदस्यों में पढ़ता ही है, तो पुन्य का हिस्सा भी आपको प्राप्त हो लगभग हर इंसान के जीवन में देखने को मिल जाती है। जैसे की पहली समस्या पैसे की समस्या है। दूसरी रिष्टे नाथों में उठल पुठल मची हुई है। यानि की लोग रिष्टे में तो है, लेकिन वे संतुष्ट नहीं है। यानि पति-पत्नी आपस में एक दूसरे के व्यवहार से संतुष्ट नहीं है, भाई-भाई से संतुष्ट नहीं है, परिवार में कलह-कलेश का माहौल रहने लगा है, कोई किसी की बात सुनना नहीं चाहता है। तीसरा, घर में किसी न किसी प्रकार की बीमारी का हमेशा साथ रहता है, कोई न कोई इनसान लगातार बीमार बना ही रहता है, जिससे फिजूल खर्ची होती है और घर का माहौल भी डिस्टर्ब रहता है, नकारात्मक रहता है, देखने के लिए मिलता है घर के जो बच्चे है यानि नव्युवक है, युवतियां है, घर के बड़ों की बात नहीं मानते हैं और लगातार नकारात्मक स्थितियों में लिप्त बने रहते हैं, घलत कारियों में डूबे रहते हैं, जिससे की परिवार की मान सम्मान और छवी पर भी आँच आ जाती है, अब यह सब परेशा परेशानिया कुछ इस प्रकार से इंसान को पीडित कर रही होती है कि वह अपनी तकलीफ को किसी से बता भी नहीं पाता है और अंदर ही अंदर घुट रहा होता है। एक कर देते हैं और जैसे ऐसे पैसा कमा कर लाते हैं लेकिन वह उनकी खुद की जरूरतों के लिए तो पूरा हो ही नहीं पता है। ऐसे विशेश पड़े खर्चे भी आ जाते हैं जो कि उन्हें करजा लेने पर भी मजबूर कर देते हैं। आपको एहसास ही नहीं पता है कि आप तो अपनी मानसिक उल्जन में ही इतनी अधिक होती हैं। क्या आपको ना तो कुछ अब अच्छा लगता है और ना ही कहीं पर आपका मन लगता है। रिष्टे नाथों से भी आपका भरोसा उठ चुका है क्योंकि वही खींचतान, वही लालच और वही दुरुपयोग आप रिष्टों में भी देखते हैं कि अपना होकर भी लोग लगातार धोखा देते चले जा रहे हैं। और आपका शोशन करते रहते हैं। इस वजह से आपका रिष्टे नाथों पर से भरोसा उठ चुका है। आज की इस जियोतिश कारिक्रम को बनाने का हमारा मकसद केवल इतना सा है कि आपके जीवन में जो नकारात्मक्ता प्रवेश कर चुकी है, उस नकारात्मक्ता को हटाना। सकारात्मक शक्तियों का आपके जीवन में प्रवेश कर पाना बहुत ही आवश्यक होता है। अब आप समझेए कि जीवन में इस प्रकार की परेशानियां आती ही क्यों है। क्या जीवन परेशानियों को भोगने के लिए मिला है। प्यारे दोस्तों, इसका एक सबसे बड़ा कारण यह है कि संसार में नकारात्मक्ता हावी होती जा रही है। लोगों के मन में अब आस्था और विश्वास की कमी होती जा रही है। अब लोगों के मन में अपने धर्म, अपने भगवान, अपने रिष्टे नातों, यहां तक की अपने स्वयम पर भी भरोसा नहीं रहा है। लोग हमेशा वह में रहते हैं। इसी वजह से लोग मतलबी हो चुके हैं, बस अपने काम से काम रखते हैं, दूसरों के बारे में सोचना भी नहीं चाहते हैं, कहने का मतलब यह हुआ कि जीवन में कश्ट का सबसे बड़ा कारण है, नकारात्मक शक्तियों का प्रवेश कर जाना, अब जहां दिन होता है, वहा भगवान, बात क्यों नहीं कर देते हैं, क्यों भूतों को भगवान नहीं खुला, छोड़ रखा है, लोगों को परेशान करने के लिए हो सकता है, आपके मन में यह प्रशन भी आए, तो प्यारे मित्रों जो भूत प्रेतों की नकारात्मक उर्जा ए हैं, असल में उर्जा ही है कि नकारात्मक आपके लिए है, लेकिन भगवान की नजर में भी नकारात्मक नहीं है, भगवान की नजर में तो फिर भी उर्जाओ का ही स्वरूप है, और वह भी भगवान से ही बने हैं, अब भी उर्जाएं, आपके लिए नकारात्मक परिणाम देती हैं, तो आपक कि आप स्वयम सकारात्मक होंगे यानि कि आप यदि मन से नकारात्मक हैं आपके मन में गलत भावनाएं नकारात्मक भावनाएं उत्पन्न होती रहती हैं तो भूत प्रेत की नकारात्मक शक्ति आकरशित होकर आपको परेशान करने लगेगी लेकिन यदि आपके मन में सारी बातें बताने का मतलब ये है, प्यारे मित्रों की जीवन में यदि आपको कुछ भी बड़ा हासिल करना है, या सिर्फ शांती और सुकून ही हासिल करना है, कि चैन की दो रोटी और हमें अच्छी नींद आये, और आपस में हर एक रिष्टे नाते में प्रेम बना रहे। इसके लिए सबसे बड़ी बात कि आपको स्वयम को बदलना होगा, आपको हमेशा सकारातमक रहना होगा। जितना सकारातमक आप अपने आप में रहेंगे, उतनी ही सकारातमक उर्जा हो तो आप अपनी और खींच आएंगे। यह मित्रों तो यह आप कैसे करेंगे। अब आप हमसे समझी अब हम आपको जो बता रहे हैं बहुत ही गहरी और बहुत ही शक्तिशाली विधियां हैं प्राचीन काल में इन विधियों का प्रयोग आर्शि मुनिकिया करते थे और अपने शिश्यों को भी सिखाया करते थे लेकिन अब लोग इन सब बातों को नहीं बताते हैं तो अब ध्यान से सुनिए सबसे पहली बात कि आप जब सुबह सोकर जागे हैं तो भगवान को धन्यवाद अवश्य दें कि भगवान ने आपको एक नया दिन दिया है हमेशा कराग्रे मंत्र का जाप अवश्य करें जैसे ही सोकर जागे अपनी हथेलियों को देखते और महामंत्र है जो माता रानी की सभी शक्तियों का सूचक है जैनती मंगला काली दुर्गा कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाह स्वधा नमोस्तुते इस मंत्र का जाप जाप करें यह अर्गला स्त्रोत का पहला महामंत्र है इसे भी आप अवश्य जाप करे इससे मातारानी की शुद्ध सकारात्मक उर्जा आपकी ओर आकर्शित हो जाएगी और अंत में अपने देवताओं को नमन करना है जैसे कि स्थान देवता, देव नमह, पित्र देवता, देव नमह, इस तरह की देवी शक्तियां आपको हमेशा देर कर रखी हैं यानि कि आपके पित्र देवता, आपके कुल देवी या देवता और आपके स्थान देवता जहां पर आप रह रहे हैं वह कभी न कभी कोई न कोई दिव्य शक्ति अवश्य रहती होगी यह मित्रों तो वह दिव्य शक्ती भी आपको घेर कर रखती है तो आप कोई दैवी शक्तियों का नमन करना है और उसके बाद धर्ती मा को नमन करते हो जमीन पर पैर रखना है इस तरह आपको अपने दिन की शुरुवात करनी है और शुरुवात में आप कोशिश करें कि कम से कम आधे घंटे तक किसी से कोई बात ना करें इसी की कोई बात न सुने जितना हो सके उतना शांत रहें ना ही कोई भजन करें ना ही कोई नाम उच्चारण करें कहने का मतलब ये है कि आधे घंटे तक मोहन रहे और मोहन केवल मुख से ना हो मन से भी मौन रहे यानी कि निर्विचार मौन रहने की कोशिश करें ये नहीं कि सौकर जागे और तुरंत योजनाएं बनाने लगे कि दुकान पर क्या करना है नौकरी पर जाकर ऑफिस में क्या करेंगे कौन सी फाइल कहां रखी है किस से क्या कहना है कितने रुपे लेने है कितने देने है कुछ भी विचार नहीं लाने है आधे घंटे तक आपको बिलकुल मौन रहना है जी हमें तो बस आसपास के वातावरण को देखें और भगवान का धन्यवाद करते रहे हे प्रभू आपने हमें घर दिया इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपने हमें बच्चे दिये इसके लिए धन्यवाद आपने हमें इतना अच्छा समाज दिया परिवार दिया, शरीर दिया, हाथ पैर आँखना जो भी कुछ आपके पास है वह भगवान का ही तो दिया हुआ है तो जो भी कुछ आपको दिखे उस सब के लिए भगवान का धन्यवाद अवश्य करें या मित्रों, ये बहुत ही शक्तिशाली विधी है और इस विधी का प्रयोग प्राचीन काल में लोग करके बहुत सुख और संपदा हासिल कर लिया करते थे लेकिन अब लोग इन सब चीजों के बारे में भूल चुके हैं आप हमारे कहने से केवल साथ दिनों तक इस विधी का प्रयोग करके देखें आधे घंटे तक बस मन में ईश्वर से जुड़ने का प्रयास करें क्योंकि आप जो भी कुछ हैं ईश्वर की ही देन है ईश्वर का अंश है आप यह शरीर नहीं है जिस शरीर को आप देख रहे हैं यह शरीर तो मिट्टी है जब आप इस शरीर को छोड़ देंगे तो लोग इस शरीर को तुरंत ले जाकर जला देंगे भस्म कर देंगे इसे कोई नहीं रखना चाहेगा तो आप यह शरीर नहीं है इस शरीर में रहने वाली वह परम उर्जा है क्योंकि ईश्वर की उस महाशक्तिशाली सकारात्मक उर्जा से निकली हुई है जिसे हम परमात्मा कहते हैं और आप आत्मा है तो आप अपने उसी स्वरूप का ज्यान करें अपने आपको याद करें कि हम कौन है यह शरीर हम नहीं है उस तो इन सब बातों का ज्यान होना आपको बहुत अधिक आवश्यक है तो बस अपने इसी असली स्वरूप को आधे घंटे तक याद करते रहे और उस परमात्मा को जिसने आपको इतना सब कुछ दे रखा है उन सब चीजों के लिए लगातार आभार व्यक्त करते रहे ऐसा करने से प्यारे मित्रों हम आपको गारंटी देते हैं कि आपके आसपास इश्वर का इतना शक्तिशाली आवरन तयार हो जाएगा फिर आपका कोई बाल भी बांका नहीं कर पाएगा जो भी चीजें आपको नुकसान पहुंचाती है घाटा पहुंचाती है मानसिक पीडा है पहुंचाती है विस्तार ईजीजन नकारात्मक परिस्थितियों से उत्पन्न होती है लेकिन आपने तो अपने आपको पूप्त मंत्र दे दे कोई ऐसी शक्तिशाली चीज दे दी कि आपके जीवन में चमतकार घटित हो जाएंगे यार इमित्र ऐसा कभी नहीं होता है हमेशा अपने जीवन की जिम्मेदारी अपने स्वयम के उद्धार की जिम्मेदारी खुद उठानी पड़ती है स्वयम को बदलना पड़ता है विचारों को नियंत्रित करना पड़ता है और भगवान से सीधे खुद छोड़ना पड़ता है हम या आपके अन्य गुरू या आपके बुद्धिमान लोग जो आपके आसपास हैं आपको मार्ग दर्शन करते हैं वह तो केवल आपके मार्ग को दिखा सकते हैं आपको रास्ता बता सकते हैं चलना तो आपको ही पड़ेगा बदलना तो आपको ही पड़ेगा मानना और जुडना उस ईश्वर से आपको ही पड़ेगा तो आपको अपनी जिम्मेदारी स्वयम उठानी होगी प्यारे दोस्तों, हम जो विधी आपको बता रहे हैं, इस विधी को यदि आप पूरा नहीं करेंगे बस यही सोचकर बैठे रहेंगे कि कोई ऐसी चीज मिल जाए कोई ऐसी बात कोई बता दें, जिससे कि रातो रात करोडपती बन जाए चमतकार हो जाए, तो ऐसा नहीं होने वाला है जीवन भर बैठे रहिए, कोई कुछ भी नहीं कर पाएगा आप स्वयम अपने लिए करेंगे, वही आपको मिलेगा याद रखिये, मित्र सुदामा जी, यदी चलकर भगवान श्री कृष्ण के महल के दर्वाजे तक ना पहुंचते भगवान श्री कृष्ण जानते तो सब थी उनके बारे में लेकिन कभी उनके पास नहीं जा पा रहे थे लेकिन जैसे ही सुदामा जी चल कर उनके दर्वाजे तक पहुँचे तो वे नंगे पैर तोड़ के चली आए और अपने आंसुओं से उनके पैरों को धोया ये कहानी क्या सिखा रही है? ये कहानी है हर इनसान की कि जब तक इनसान स्वयम बदलाव के लिए कदम नहीं बढ़ाएगा अब तक भगवान भी उसकी मदद नहीं कर पाएंगे लेकिन यदि आपने स्वयम को बदल कर अपने अंदर कुछ परिवर्तन लाकर जीवन को बदलने के लिए कदम बढ़ाएंगे तो भगवान दस कदम बढ़ाएंगे, आप एक कदम बढ़ाएंगे, भगवान सौ कदम आपके लिए बढ़ाएंगे, और आपके जीवन को बदल डालेंगे. ये मित्रों, ये जो भी दिया हमने आपको बताएंगे, वैसे तो और भी बहुत सारी विधिया हैं, लेकिन शुरुवात करने के लिए ये सर्वोत्तम समाधान है कि आप जितना हो सके उतना आभार व्यक्त करेंगे, उतना ही आपका मन पवित्र होता चला जाएगा, और आपक का दम घुटा जा रहा है, एक-एक सांस के लिए तड़प रहा है, उसे तो ऑक्सीजन सिलेंडर लगा हुआ है, उसे भी श्वास लेने में तकलीफ हो रही है, उस इंसान के मन को महसूस करने की कोशिश करी है, तो आपको पता चलेगा कि जब सांसे आप ले रहे हैं, असल म को जागरित करने की कोशिश करेंगे, आप इतने असहाय नहीं हैं कि आप जरा-जरा सी बातों के लिए दूसरों पर निर्भर हो जाएं, आप स्वयम उस परमात्मा का, उस परम ईश्वर महाशक्ती का स्वरूप है, अपने आपको इस शरीर के रुप में देखना महामूर् यह शरीर तो मिट्टी है, क्षण भंगुर है, एक वस्त्र के समान है, गीता जी का वह स्ट्रोक तो आपको याद ही होगा, भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं, नय नाम छिंदन्ति, शस्त्राणी नैनम दहति पावक अहम पले दिया, जापन एसोसियेट ही मार यानि कि अर्जुन तुम यह शरीर नहीं हो, तुम आत्मा का ही एक रूप हो, तुम आत्मा हो और परमात्मा का ही एक रूप हो, और तुम जो हो उसे ना तो कोई छीन सकता है, ना अब नहीं चला सकती है, और ना ही उसे पानी गिरा कर सकता है, और ना ही उसे वायू सिखा स यानि कि तुम हर एक विकार से दूर हो, हर एक कारण से दूर हो, तुम्हें दुखी होने का कोई मतलब नहीं है, कहने का मतलब यह है, प्यारे मित्रों की हमारे जीवन में जब तक हम अपनी विचार धारा नहीं बदलेंगे, सोचने के तरीके नहीं बदलेंगे, तब तक गुरुओं के पास ग्यान होता है, चीजों के पास उड़ जाएं होती हैं, लेकिन गुरु का ग्यान चीजों की भूल जाएं और भगवान की कृपा तब तक प्राप्त नहीं हो सकती, जब तक कि आप उन सब को ग्रहन करने के लिए तैयार नहीं हैं। नई चीजें देंगे जो आप चाहते हैं वह देंगे। भगवान जानते हैं कि आप एक आभारी व्यक्ती हैं, आपका मन पवित्र है, आत्मा शुद्ध है तो भगवान आपको फिर वह देंगे जो आप चाहते हैं, अन्यथा जो कुछ आपके पास है वह भी आपसे छीन लिय चाय का महत्व नहीं समझेंगे और जीवन के नाम पर बस रोते ही रहेंगे अब ध्यान से सुनिए हम आपको बताते हैं एक चीज के बारे में जिसे आपको घर से बाहर निकलते मैं हमेशा अपने बुक में रख कर निकलना है ये मित्रों इस चीज के अंदर बहुत शक्तिशाली और जाएं है और ये बहुत ही सस्ती है लगभग RS1 की ही पड़ेगी और आपके घर में मौझूद है जी हमें तो ध्यान से सुनिए जब भी आप घर से बाहर निकले तो आपको तो काम करने है पहला काम तो ये है कि आपको स्वर्विज्ञान का ध्यान देना है यानि कि आप अपनी नाक के पास हाथ लेकर जाएं और श्वास बाहर निकाले यदि दाहिनी नाक से स्वास बाहर आ रही है तो सूर्य स्वर चल रहा है तो सफलता हासिल करने के लिए आपको अपने घर के मुख्य दर्वाजे से दाहिना पैर बाहर निकालना होगा और यदि बाएं नाक से स्वास बाहर आ रही है तो चंद्र स्वर चल रहा है तो आपको बाया पैर यानि उल्टा पैर घर से बाहर निकालना है यह स्वर विज्ञान है यदि आप इस तरह जाएंगे तो आपको निश्चित सफलता मिलेगी अब दूसरा कार्य आपको यह करना है कि थोड़ा सा गुण और तुलसी की एक पत्ती पहले तो आप भगवान को भोग लगा दे इसका यानि किस नानादी करने के बाद भगवान को प्रसाद के रूप में इसे आप चड़ा दे इसी प्रसाद को आप अपने मुख में रख कर घर से बाहर निकले इसी के साथ साथ प्यारे मित्रों आपको एक छोटा सा गुप्त मंत्र है जो हनुमान जी का सर्वकार्य सिद्ध मंत्र कहा जाता है इस मंत्र का जाब भी करना है मन ही मजाग करना है और थोड़ी बहुत देर तक करना है यानि कि आपने मुख्य में इस सामगरी को रखा और मन ह मन इस गुप्त मंत्र का उच्चारण किया, तो मंत्र क्या है? ओम नमो भगवते हनुमते नमह मित्रों, बहुत ही सरल मंत्र है, एउम नमो भगवते हनुमते नमह, इस मंत्र का अब मन ही मन उच्चारण करेंगे, मानसिक जाप करेंगे और घर से बाहर निकल जाएंगे, जब आप घर से बाहर निकले तो आप पीछे मुड़कर ना देखें कि हां मित्रों ऐसा होता है। कई बार लोग बाहर निकलते हैं, फिर कुछ याद आ गया तो फिर अंदर आ जाती है। फिर चीज उठाई और फिर बाहर चले गए तो ऐसा करते हैं। ये गलत होता है। लड़का जो मुख्य दर्वाजा है, वहाँ पर कई दिव्य शक्तियों का वास होता है। और जब आप उस दर्वाजे से बाहर निकलते हैं, तो असल में आपकी वह दिव्य शक्तियां आपको अनुमती दे देती हैं। बाहर जाने की। लेकिन जब आप बार बार जरूरी काम के लिए बाहर जा रहे हैं और अंदर आ रहे हैं, ये असल में मृत व्यक्तियों का अपमान कहा जाता है, तो ऐसा आपको नहीं करना है। सारी व्यवस्थाएं अपनी जमा कर, सारी चीजों को लेकर और पूरे आध्यात्मिक तरीके से धार्मिक प्रवृत्ति के साथ, शुधता के साथ इस तरह से आप घर से बाहर निकले। साथ दिनों तक इस प्रयोग को ओफ करें। हमने पहले ही आपको बताया कि आभार व्यक्त करना, मौन रहना और नमन करना। सभी साथियों का साथ ही साथ इस उपाय का प्रयोग करेंगे तो हम आपको गारंटी देते हैं। प्यारे दोस्तों के इतने बड़े चमतकार घटित होंगे। जीवन में ही आपको यकीन ही नहीं होगा कि यह हो क्या रहा है आपके साथ। यानि आप जो चाहेंगे वह चीजें आपके साथ होने लगेंगी। जी हमें तो आप चाहेंगे कि यह इनसान आपकी खोल कर मदद करें तो वह आपका शत्रु ही क्यों ना हो वह भी आपकी मदद करने के लिए आगे बढ़कर आएगा। यानि कि आपके अंदर ही गजब का आकरशन उत्पन्न हो जाएगा और आप हर एक सकारात्मक चीज को अपनी ओर आकरशित करेंगे जैसे कि चुम्बक लोहे को आकरशित करती है। यह मित्रों अब सारी चीजों का सही तालमेल आपको बैठाना होगा। कोई एक चीज प्रयोग कर ली और बाकी की चीजें छोड़ दी तो कोई जादू चमतकार नहीं है। प्यारे दोस्तों फिर कुछ भी नहीं होगा। फिर आप खुद ही जिम्मेदार हैं। हमने आपको पहले ही कहा है कि हम पहले ही कहा है।